नमस्कार दोस्तों, जय हिंद। स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों, हम deled3rd semester की तैयारी आपको करा रहे हैं और इसी के क्रम में हमने deled3rd semester के 2016 से 2019 तक के हिंदी के जितने भी प्रश्न पत्र आए हैं उनको हमने आपको दो पार्ट के माध्यम से पहले हम आपको वीडियो वो दे चुके हैं। आज ये लास्ट वीडियो है, ये 2016 से 2019 तक के हिंदी के प्रश्न पत्रों का ये अंतिम वीडियो है, PART-3। इससे पहले हम 2016, 2017 का पहला पेपर, 2017 का दूसरा पेपर, 2018 का पेपर, चार प्रश्न पत्र हम दो वीडियो के माध्यम से आपको हल करके बता चुके हैं। और ये जो लास्ट क्वेश्चन, ये जो लास्ट वीडियो है ये 2019 का है। 2019 का हमने इसमें पेपर कवर किया है। पूरा लास्ट तक देखिए क्योंकि कई प्रश्न ऐसे होते हैं जो रिपीट हो जाते हैं, इसलिए सारे पुराने प्रश्न पत्र भी आप जरूर अच्छे से पढ़ लीजिए। अगर आपने पिछले दोनों पार्ट नहीं देखे हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, आप वहां से वो दोनों पार्ट आप जरूर देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ये आज का लास्ट वीडियो है deled3rd semester hindi के जो 2016 से 2019 तक के सभी प्रश्न पत्र। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज का जो पहला प्रश्न, पहला प्रश्न है यहाँ पर, परशुराम की प्रतीक्षा के रचनाकार कौन है? परशुराम की प्रतीक्षा के रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर, प्रेमचंद और महादेवी वर्मा। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर है रामधारी सिंह दिनकर। परशुराम की प्रतीक्षा इसके रचनाकार है रामधारी सिंह दिनकर। प्रत्येक शब्द में उपसर्ग कौन सा है? प्रति प्लस एक, तो यहां पर आपका उपसर्ग कौन सा हुआ? प्रति, तो सा इसका सही हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी का चयन क्या होगा? यहां पर आपके पास चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसका जो शुद्ध वर्तनी होगा वो होगा ज्येष्ठ। अगला है प्रश्न संख्या चार, संस्कृत के वे शब्द जो हिंदी में ज्यों के त्यों प्रयुक्त किए जाते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तद्भव, तत्सम, संकर या देशज। तो उन्हें हम कहते हैं तत्सम। जो शब्द संस्कृत के सेम टू सेम हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं उन्हें हम तत्सम कहते हैं। निम्न में से संयुक्त व्यंजन नहीं है। संयुक्त व्यंजन सिर्फ तीन होते हैं, छत्रज्ञा और ये जो आपका दा पे दिया हुआ है ये संयुक्त व्यंजन नहीं है, तो यहां पर सही उत्तर होगा दा। अगला प्रश्न है, पुष्प तथा बिजली शब्द के दो दो पर्यायवाची लिखिए। तो पुष्प का आप देख लीजिए, फूल, कुसुम, सुमन, ठीक है, ये हो गए पुष्प के पर्यायवाची। बिजली के विद्युत और दामिनी, दो पर्यायवाची हो गए, विद्युत और दामिनी। अगला देखिए, जीवन निर्वाह तथा वीणा वादनी में प्रयुक्त समास बताइए। जो जीवन निर्वाह है इसमें जो समास है वो है तत्पुरुष समास। जीवन का निर्वाह, अगर इसका हम समास विग्रह करें तो जीवन का निर्वाह, तो यहां पर कौन सा होगा? तत्पुरुष समास। अब वीणा वादनी की बात करें तो वीणा वादनी का एक विशेष अर्थ में इसका मतलब निकल रहा है जो वीणा वादनी होती हैं वो माँ सरस्वती को कहते हैं। तो यहाँ पर वीणा वादनी का कोई तीसरा अर्थ निकल रहा है तो यहाँ पर वीणा वादनी में बहुव्रीहि समास होगा, क्योंकि जहां पर कोई तीसरा अर्थ निकलता है जैसे दशानन, दशानन किसको कहते हैं? रावण को कहते हैं, तो वहां पर बहुव्रीहि समास। इसी तरह वीणा वादनी माँ सरस्वती को कहते हैं, इस तरह यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा। अगला प्रश्न है, आग बबूला होना मुहावरे का अर्थ स्पष्ट करते हुए वाक्य प्रयोग करो। आग बबूला होना मतलब बहुत ज्यादा क्रोधित होना, आग बबूला होना का मतलब यह है। तो यहां पर आप कुछ भी इसका वाक्य प्रयोग कर सकते हैं जिसमें आग बबूला होना ये आपका वाक्य प्रयोग में आ जाए। जैसे कह सकते हैं कि राम को देखकर श्याम आग बबूला हो गया, ठीक है, ये हो गया वाक्य में प्रयोग। अनुप्रास अलंकार का एक उदाहरण बताइए। अनुप्रास अलंकार क्या होता है? जहां पर वर्णों की बार बार आवृत्ति होती है वहां पर अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे रघुपति राघव राजा राम, पतित पावन सीताराम। यहाँ आप देखिए रघुपति राघव राजा राम, रा शब्द बार बार आ रहा है, इसकी आवृत्ति हो रही है, तो यहाँ पर अनुप्रास अलंकार होगा। उप तथा प्रति उपसर्ग लगाकर दो दो शब्द लिखिए। उपसर्ग कौन से होते हैं? जो मूल शब्द के पहले होते हैं। जैसे उप से बनाएंगे तो हो जाएगा उपग्रह, ठीक, इसमें उप लगा है, ग्रह में उप लगा दिया तो उपग्रह हो गया। उपनाम, ठीक है, यहां पर भी आप देख सकते हैं उप जो है ये उपसर्ग के रूप में यूज हुआ है। अब प्रति को लगा के देखिए, जैसे प्रत्येक, प्रति प्लस एक हो जाएगा प्रत्येक, प्रतिपक्ष, ठीक है, ये भी देखिए इसमें प्रति जो है वो उपसर्ग के रूप में यूज हो रहा है। प्रतिमान, यहां पर भी देखिए जो प्रति है वो उपसर्ग के रूप में यूज हो रहा है। तो जो प्रति से उपसर्ग बनाने दो शब्द लिखने थे, मैंने आपको तीन बता दिए। अगला देखिए, प्रकृति का सुकुमार कवि किसे कहा जाता है? सुमित्रा नंदन पंत को प्रकृति का सुकुमार कवि कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भाषा शिक्षण के प्रमुख कौशल कौन-कौन से हैं? किन्हीं दो कौशल के उद्देश्य लिखिए। तो भाषा शिक्षण के चार प्रमुख कौशल हैं, श्रवण, उच्चारण, पठन और अभिव्यक्ति। ये हैं इसके चार प्रमुख कौशल। अब यहाँ पर किन्हीं दो के आपको उद्देश्य लिखने हैं, तो पठन के उद्देश्य क्या होते हैं और अभिव्यक्ति के उद्देश्य क्या होते हैं, इन दोनों के हम उद्देश्य देख लेते हैं। पठन के उद्देश्य ये हैं, पठन की गति में तीव्रता लाना, ये पठन का उद्देश्य है। बोध की गति में वृद्धि करना, तथ्य को स्मरण यानी याद करने की क्षमता का विकास करना, पाठ किए गए अंश को समझने की क्षमता उत्पन्न करना, ये पठन के उद्देश्य हैं। अभिव्यक्ति के क्या उद्देश्य होते हैं वो देखिए, विद्यार्थियों के शब्द ज्ञान कोश में वृद्धि, विद्यार्थियों के विषयानुकूल भाषा शैली तथा विचारों का ज्ञान सुंदर, स्पष्ट तथा सुडौल अक्षर लिखने में निपुणता, बौद्धिक तथा मानसिक विकास में सहयोगी। तो ये हैं अभिव्यक्ति के उद्देश्य। तो इस तरह हमने यहाँ पर चार प्रमुख कौशल बता दिए और पठन और अभिव्यक्ति के उद्देश्य बता दिए। अगला प्रश्न है, प्रेरणार्थक क्रिया किसे कहते हैं? प्रेरणार्थक क्रिया क्या होती है उसको समझ लीजिए। जिस क्रिया को कर्ता स्वयं न करके किसी दूसरे से करवाता है उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। समझ लीजिए अच्छे से, जिस क्रिया को कर्ता स्वयं न करके किसी दूसरे से करवाता है उसे प्रेरणार्थक क्रिया कहते हैं। जैसे अध्यापक छात्रों से पाठ पढ़वाते हैं, मोहित ने दर्जी से कुर्ता सिलवाया। ठीक है, इस तरह के जो कार्य होते किसी दूसरे से करवाए जाते हैं, कर्ता स्वयं न करके किसी और से करवाता है तो वो जो होता है वहां पर प्रेरणार्थक क्रिया होती है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी एक त्योहार पर अपने शब्दों में स्वतंत्र अभिव्यक्ति प्रस्तुत कीजिए। यहाँ पर दो नंबर का प्रश्न है, अपने शब्दों में किसी भी त्योहार पर, होली, दीपावली, कोई भी त्योहार हो, उस पर आप करीबन आठ लाइनें अच्छे से लिख देंगे तो आपको दो में दो नंबर मिल जाएगा। भाषा शिक्षण में मौन वाचन के महत्व को स्पष्ट कीजिए। अब मौन वाचन के महत्व को आप स्पष्ट करेंगे। देखिए मौन वाचन में क्या होता, मौन वाचन करने से पठन की गति में तीव्रता आती है। जैसे कि हम अगर बोल बोल के पढ़ेंगे तो धीरे पढ़ जाएंगे, अगर मन में पढ़ेंगे तो एक लाइन से तेजी से पढ़ते चले जाएंगे, उसमें समय की बचत होगी। तथ्य को स्मरण करने की क्षमता का विकास होता है। अगर हम बोल बोल के पढ़ रहे हैं और अगर हम मौन वाचन कर रहे हैं, मौन वाचन करने से क्या हो जाए, जो हमारी तथ्य को याद करने की क्षमता वो बढ़ती है। विद्यार्थियों के शब्द तथा सूक्ति भंडार में वृद्धि होती है, विद्यार्थियों के शब्द भंडार में वृद्धि होती है और विद्यार्थियों की लिपि का स्पष्ट ज्ञान होता है। मौन वाचन करने से अर्थ ग्रहण करने की तीव्र गति से उसका पठन करने की क्षमता विकसित हो जाती है और मौन वाचन करने से कक्षा में शोर नहीं होता है। मौन वाचन करने से समय की बचत होती है। मौन वाचन करने से छात्रों को थकान नहीं होती है, क्योंकि बोलकर पढ़ेंगे तो एनर्जी यूज होगी, अगर चुपचाप पढ़ेंगे, मन में पढ़ेंगे तो आपकी एनर्जी कंज्यूम नहीं होगी, इससे थकान भी आपको कम लगेगी। इस तरह भाषा शिक्षण में मौन वाचन का बहुत ज्यादा महत्व है। अगला है लोकोक्ति तथा मुहावरे में अंतर स्पष्ट की। तो देखिए दोनों में अंतर इस प्रकार है कि मुहावरा जो है वो वाक्यांश होता है, जबकि लोकोक्ति एक पूरा वाक्य होता है। दूसरे शब्दों में मुहावरे में उद्देश्य और विधेय नहीं होता, जबकि लोकोक्ति में उद्देश्य और विधेय होता है। मुहावरा वाक्य का अंश होता है, इसलिए उनका स्वतंत्र प्रयोग संभव नहीं है। उनका प्रयोग वाक्यों के अंतर्गत ही संभव है। लोकोक्ति एक पूरे वाक्य के रूप में होती है, इसलिए उनका स्वतंत्र प्रयोग संभव है। तो यहाँ पर मुहावरे का स्वतंत्र प्रयोग संभव नहीं है और लोकोक्ति का स्वतंत्र प्रयोग संभव है। अगला जो अंतर है, मुहावरे शब्द के लक्षणिक या व्यंजनात्मक प्रयोग हैं, जबकि लोकोक्ति वाक्यों के लक्षणिक या व्यंजनात्मक प्रयोग हैं। तो यहाँ पर आप ये समझ गए। ओके दोस्तों, ये शब्दों का लक्षण, लक्षणिक और व्यंजनात्मक प्रयोग है और जो लोकोक्ति है वो वाक्यों के लक्षणित और व्यंग्यात्मक प्रयोग हैं। ओके दोस्तों, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की। अगला है प्रश्न संख्या सत्रह, विस्मयादि बोधक चिन्ह किसे कहते हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट करो। तो विस्मयादि बोधक चिन्ह कौन सा है, ये आपको देखिए विस्मयादि बोधक चिन्ह है। विस्मय, आश्चर्य, हर्ष, घृणा आदि का बोध कराने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे वह आप यहाँ कैसे पधारे, तो ये देखिए वह के आगे जो चिन्ह लगा है वो विस्मयादि बोधक है। ठीक है, तो ये है आपका विस्मयादि बोधक चिन्ह। संबोधन बोधक शब्द के बाद जैसे मित्रों अभी मैं जो कहने जा रहा हूं, यहां पर देखिए ये भी विस्मयादि बोधक चिन्ह लगा हुआ है। ठीक है, तीसरा जो पॉइंट है, अतिशयता को प्रकट करने हेतु कभी-कभी दो तीन विस्मयादि चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। जैसे अरे वह मर गया, शोक, महाशोक। ठीक है, तो इस तरह कभी-कभी दो से तीन चिन्हों का प्रयोग किया। लेकिन इस प्रश्न में अगर आप केवल इतना लिख दें कि विस्मय, आश्चर्य, हर्ष, घृणा आदि का बोध कराने के लिए इस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है, उसे विस्मयादि बोधक चिन्ह कहते हैं। और आप यहाँ पर एक उदाहरण दे दीजिए तो आपको विस्मयादि बोधक वाले प्रश्न में पूरा दो नंबर मिल जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, प्रश्न संख्या अठारह, मौखिक अभिव्यक्ति के उद्देश्यों पर प्रकाश डालिए। तो मौखिक अभिव्यक्ति के उद्देश्य क्या हैं वो देख लेते हैं। मौखिक अभिव्यक्ति से बच्चों के मनोभावों को समझने में आसानी मिलती है, विद्यार्थियों के मस्तिष्क में शब्द भंडार की वृद्धि होती है। ठीक है, जो इसका उद्देश्य है मौखिक अभिव्यक्ति का वृद्धि करना, विद्यार्थियों में शब्दकोश, शब्द ज्ञान कोश की वृद्धि करना, बच्चों में मौखिक वाचन के प्रति उत्साह का संचार करना, बौद्धिक तथा मानसिक विकास में सहयोगी। तो ये मौखिक अभिव्यक्ति के उद्देश्य होते हैं। ठीक है, तो उम्मीद करता हूं कि ये सारे प्रश्न भी आपको अच्छे से समझ में आ गए। ये आपका डीएलएड 2019 में आया हुआ हिंदी का पेपर था। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, सारे प्रश्नों के उत्तर आपको कैसे लगे, नीचे हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। और पूरी तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और घंटे का निशान जरूर दबा लें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।